नमस्कार आप देख रहे हैं बॉलिवुड की इस्ट्रिवा मैं हूँ आपके साथ एकताव में लेकर आए हूँ बॉलिवुड की कुछ स्टेटिस्टिप देख बॉलिवुड की किंग खान शारू खान आया दिन चर्चा में बने रहते हैं अक्टिर कभी अपनी प्रोफेश्नल लाइफ को लेकर लाइम लाइफ बटोरते रहते हैं इसी भी शारू खान की जल्दी फिल्म जवान भी परदेपरिलीज होने वाली है हाला कि जवान से ज़्यादा एसार की इस वक्त एक और फिल्म को लेकर जंपर लाइन लाइक में बने हुए है बताने कि ये फिल्म कोई और नहीं बलकि फ्रेंचाइजी फिल्म डॉन 3 है जहां फिल्म को लेकर अब एक बड़ी ख़बर भी समने आ रही है दरसल अमिताब बच्चन और शारुखान की जोड़ी का एक समय पर जलवा था दोनों की अधिकान सभी फिल्में परदे पर जबर्जस्त हिट रहती थी वो फिल्म चाहे महबते हो या फिर एसार के और अमिताब की बहतरीन फिल्मों में से कभी खुशी कभी गब हो ये दोनों इस फिल्में परदे पर जबर्जस्त धमाद दिखाई थी जो आज भी लोगों के दिलो दिमाग में चाही हुई है लेकिन आज दोज़ाट 6 के बाद से लोगों ने इन दोनों स्टार्स को एक साथ बड़े स्टिन पर अब तक नहीं देखा है ऐसे में फैंस की शायद ये मुराल पूरी होने वाली है दरसल अमिताब बच्चन और शारु खान की एक तस्वीर खुब वाइरल हुई है जिसमें किंग खान और अमिताब बच्चन भागते हुए नजर आ रहे हैं इस पोस्टर के बाद से कयास लगाये जाने लगे हैं कि दोनों एक बाफिर से बड़े परदे पर साथ नजर आएंगे इस तस्वीर के बाद खबर सामने आने के बाद मीडिया रिपोर्ट्स में दावा किया जाने लगा है कि अमिताब बच्चन और शारु खान डौन 3 में एक साथ दिखाई देंगे लेकिन इसको लेकर अभी तक कोई भी आधिकारी खबर सामने नहीं आई है अब इसको लेकर खुश शारु खान ने भी एक रियक्शन दे दिया है दरसल शारु खान ने आस्क इसार के सेशन में कहा कि इतने सालों बाद मिताब बच्चन के साथ काम करके अच्छा लगा वो शूटिंग के पर आये और उन्होंने मुझे आशिरवाद भी दिया इसके अलावा मिताब बच्चन ने मुझे रेस में भी हरा दिया दरसल शारु खान और मिताब की जोड़ी को फैंस काफी पसंद करते हैं वहीं अब इन दोनों की साथ में तस्वीर देख फैंस के एकसाइटमेंट काफी जादा बढ़ गई है ऐसे में अब देखना दिल्चास पोने वाला है कि क्या सच में 17 साल के बाद शारु खान और मिताब बच्चन परदे पर धमाल मचाने वाले हैं लेकिन आप इन दोनों को एक साथ परदे पर देखने के लिए कितने एकसाइटेड है यहां में कमेंट सेक्षन में जरूर बताईएगा वाल अभी की इस रिपोर्ट में बस इतना ही मैं एक तत्रे पार्ठी पुंजाब की इस दिल्ली से अगर आप मारे वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तुम्हाँ पेज को लाइक जरूर करें और अगर आप मारे वीडियो यूटुब पर देख रहे हैं तुम्हाँ चैनल को सब्सक्राइब करना ना पूर लो